CM जनसेवा सिविर लगाए जा रहे हैं इसका एक ही उद्देश है कि जनता को योजनाओं का लाव लेने के लिए डफ्तरों में ना जाना पड़े उनके पंच्यात में ही सिविर लगे पूरे अधिकारी और सरकार आए और जनता को लाव दे इसलिए आपके हां CM जनसेवा सिव सिविर लगाया गया है इसमें जो आवेदन आये हैं उन आवेदनों को एक-एक करके छांटेंगे और तने पात्र रेत ग्रही है चाहे वो रासन की योजना के हो, चाहे वो प्रधान मंतरी किसान समारधी के हो, मुख मंतरी किसान कल्यान योजना के हो, चाहे वो CM और PM की स्ट्रीट वेंडर की योजना के हितगराही हो, चाहे वो क्रेडिकार्ट की योजना हो, लाली लक्ष्मी का लाव हो, आवास की समस्या हो जितने भी आवेदन आप क्या हैं यह सारे आवेदन च्छाटे जाएंगे और बिभाग बार फिर च्छाट के जो जो पात्र हित्गराही है उन सब को लाव दिया जाए आपके गाव में दूसरा सिविर लगा के तो पहले सिविर में नहीं जो दूसरा सिविर लगेगा इसमें इन आवेदनों को च्छाट के पात्र हित्गराही च्छाट के हम लाव देंगे उस सिविर में मैं जरूर आउंगा और वहाँ अपने हातों से कुछ लावार्थियों को अलग अलग योजनाओं का लाव दिवित करूँगा आज चूंकि काफी चाहता हूं कलेक्टर सहित जितने भी विभागों के अधिकारी हैं मंत्री मौझूद हैं वो सारे आविदन उन्होंने लिये होंगे च्छाटे होंगे और पतकाई जिनका लाव देना है वो लाव मेरी तरफ से रामकिसोर कावरे नानू हमारे मंत्री महां लावार्थ को फित ग्राहियों को लाव देंगे लेकिन मैं फिर कर रहा हूं दुबारा जब सिविर लगेगा तमामा स्वेहम आएगा आपके गाउं में हित ग्राहियों को फित लाव का वित्रव भी करेगा और गाउं की समस्याओं का समाधान भी करेगा आज मौसम खराब होने के हूं इसलिए एक बार फिर आप माफी मांगता हूं मेरे प्रतिजी के रूप में मंत्री अभी आपके बीच रहेंगे कलेक्टर और अन्य धिकारी रहेंगे और आपकी समस्याओं का समधान